नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपनी चैनल stocks education में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं PMC Fincorp लिमिटेड। अगर इस कंपनी की बात करें तो इकतालीस पैसे का ये शेयर हुआ करता था, चार रुपये उनतीस पैसे का इस कंपनी ने हाई बनाया, यानी कि इस कंपनी में ग्रोथ का काफ़ी बड़ा डेटा आपको देखने को मिल जाएगा। तो क्या ऐसे में इस कंपनी को बाई करके चलना चाहिए करेंट प्राइस पे, या फिर इस कंपनी में अगर ग्रोथ आ रही है तो जो लोग बने हुए हैं उनके लिए क्या प्लानिंग हो सकती है आगे आने वाले टाइम में, सब कुछ डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर। वीडियो में लास्ट तक बने रहें, कोई भी पार्ट मिस न करें। और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर लें। तो देखते हैं इस कंपनी का और डिटेल क्या बनता है। दोस्तों अगर इस कंपनी के शॉर्ट टर्म के चार्ट में हम डिटेल की बात करें तो इसमें हमने डेली चार्ट लगा रखा है। डेली चार्ट पे आप देखेंगे यह कंपनी बहुत टाइम से एक लेवल में ही कंसोलिडेट कर रहा था, लेकिन अगेन इस कंपनी में अच्छी खासी ग्रोथ आपको देखने को मिला और तीन रुपये साठ पैसे तक इस कंपनी ने अपना हाई बनाया। वहां से इस कंपनी में गिरावट देखने को मिला और इस कंपनी ने अगेन सपोर्ट लिया दो रुपये पचपन पैसे पर, और वहां से जब बाउंस बैक करना स्टार्ट किया तो इस कंपनी ने पिछले हाई को तोड़कर उसके ऊपर निकल आया और इस कंपनी ने एक नया हाई बनाया। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में आप देखेंगे इसमें लोअर सर्किट भी लगा था, उसके बाद इतने बायर्स थे इसके पास कि अगेन अपर सर्किट भी लगता हुआ आपको देखने को मिल गया है। तो ऐसे में अगर इस कंपनी के अगले टारगेट की हम बात करें तो पाँच रुपये पाँच रुपये बीस पैसे तक का लेवल देखने को मिल सकता है। दोस्तों इस टाइम इस कंपनी का आर एस I 82 के पास में चल रहा है। जब तक इस कंपनी का आर एस I 92 से लेकर 95 तक नहीं पहुंच जाता तब तक शॉर्ट टर्म वालों को अपनी प्रॉफिट बुकिंग नहीं करनी चाहिए। लेकिन मार्केट में अभी तो करेक्शन चल रहा है, तो क्या ये शेयर्स भी करेक्ट हो सकते हैं? बिल्कुल करेक्ट हो सकते हैं। इसीलिए आपको एक काम करना चाहिए, आपको डेली टू डेली अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करते रहना है। जब भी कोई स्टॉक ओपन होता है तो आप देखेंगे अपर सर्किट पे ओपन होगा और अपर सर्किट से लोअर सर्किट तक आने के बीच में उसमें लगभग दस परसेंट का डिफरेंस आपको देखने को मिलता है। तो आपको अपने स्टॉप लॉस को डेली ट्रेल करते रहना है, यानी कि पाँच परसेंट पे आप चाहे तो अपना स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। जैसे ये शेयर यहाँ से नीचे आएगा तो इस लेवल पे बायर्स हमेशा अवेलेबल होते हैं और आप टाइम से एग्जिट कर जाएंगे, क्योंकि उसके बाद अगर यह कंपनी लोअर सर्किट पे आ जाता है तो फिर यह कंपनी काफ़ी टाइम तक लोअर सर्किट पे चल भी सकता है। इस बात का जरूर ध्यान रखें। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.